हेलो दोस्तों welcome back to Annipal films. तो दोस्तों, एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ आपके लिए एक नई मूवी को लेकर। तो दोस्तों, जो मूवी मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ, उसका नाम है hitman agent 47। इस मूवी की शुरुआत करने से पहले मैं आपको इस मूवी का थोड़ा सा ओवरव्यू देना चाहती हूँ। कहानी एक ऐसी लड़की की है जो कि बचपन में ही अपने पिता से बिछड़ गई थी, यानी कि उसके फादर एक साइंटिस्ट है, लेकिन उसके फादर इस वक्त कहाँ है ये किसी को नहीं पता। हालांकि कुछ ज्वाइंट फोर्सेस उस लड़की को उसके साइंटिस्ट फादर से मिलवाने में हेल्प करती हैं, लेकिन इस ड्यूरेशन में हमें ऐसी वास्तविकताओं के बारे में जानकारी मिलती है जो हमें पूरी तरह से चौंका कर रख देंगी। तो आखिर पूरा माजरा क्या है और वो ऐसे कौन से खुलासे हैं जो हमें चौंका देंगे, तो इन सारी चीजों की जानकारी लेने के लिए आप हमारे साथ वीडियो के एंड तक बने रहें। So without any delay I am gonna start the explanation. कहानी की शुरुआत एक हाईटेक रूम से होती है और इस रूम में एक आदमी मौजूद है जिसका नाम डेलरिगो है। दरअसल डेलरिगो एक लड़की के बारे में सर्च कर रहा है और इस लड़की का नाम काटिया है। अगर आपको काटिया के बारे में बताएं तो काटिया एक बहुत ही फेमस साइंटिस्ट की डॉटर है और इस साइंटिस्ट का नाम पीटर है और पीटर इस वक्त कहाँ है ये किसी को नहीं मालूम। पीटर ये नाम काफी जाना माना था। दरअसल कुछ साल पहले पीटर ने इंसानों पर एक एक्सपेरिमेंट किया बिकॉज वो इंसानों को सुपर पावर्स देना चाहते थे। दरअसल पीटर अपने एक्सपेरिमेंट में इंसानों के डीएनए को मॉडिफाई करते थे और उनके डीएनए को मॉडिफाई करते ही वो इंसान बन जाते थे सुपर ह्यूमंस, यानी कि उन इंसानों के पास नॉर्मल इंसानों की तुलना में ज्यादा पावर्स होंगी, कुछ ऐसी पावर्स जो कि कॉमन पीपल में तो बिल्कुल नहीं थी। और इन सुपर ह्यूमंस को हिटमैन एजेंट कहा जाता था और जितने भी मॉडिफाइड ह्यूमंस होते थे यानी कि सुपर ह्यूमंस, उन्हें एक स्पेशल टाइप का नंबर दे दिया जाता था, जैसे कि agent one, agent two and so on, ऐसे बहुत सारे नंबर्स। अगर आपको इन सुपर ह्यूमंस की स्पेशलिटी बताऊं तो इन ह्यूमंस के अंदर कोई भी फीलिंग्स नहीं होती थी, इवन इन्हें दर्द भी महसूस नहीं होता था और ये इंटेलिजेंस के मामले में तो नॉर्मल पीपल से सौ गुना ज्यादा तेज थे। वैसे तो पीटर ने कुछ ही ह्यूमंस पे ये एक्सपेरिमेंट किया था, लेकिन तब तक कहीं ना कहीं गवर्नमेंट को इस चीज की भनक लग जाती है बिकॉज ह्यूमंस पर एक्सपेरिमेंट करना पूरी तरह से इलीगल था। और जैसे ही इसकी भनक पीटर को लगी वो इमीडिएट अपने काम को बंद कर देता है और शहर छोड़कर लापता हो जाता है। ये तो थी शुरुआत की कहानी। अब यहाँ से स्टोरी 25 साल आगे का रुख मोड़ लेती है, जहाँ पर हम एक सिंडिकेट नाम की कंपनी को देखते हैं और अब हम देखते हैं इस कंपनी के ओनर को जो कि इसी एक्सपेरिमेंट के बारे में research कर रहा है। दरअसल वो इस एक्सपेरिमेंट को दोबारा ह्यूमंस पर अप्लाई करना चाहता है और किसी भी हाल में इंसानों को मॉडिफाई करके उन्हें सुपर ह्यूमंस बनाना चाहता है ताकि वो अपने कंपनी में इस तरह के सुपर ह्यूमंस को शामिल कर सके। लेकिन जल्द ही वो ये समझ जाता है कि ये काम करना बहुत ही डिफिकल्ट है, यानी कि उसे बिना पीटर के अंजाम नहीं दिया जा सकता। अब वो तुरंत ही अपने प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए अपने एक सीक्रेट पर्सन जिसका नाम टेलरिगो है उसे बुलाता है और किसी भी हाल में पीटर को ढूंढने का आदेश देता है। अब टेलरिगो बिना देर के हुए इस काम में लग जाता है, लेकिन पीटर को ढूंढ पाना टेलरिगो के लिए बहुत मुश्किल हो रहा था बिकॉज पीटर के बारे में तो कुछ क्लू ही नहीं था। यहाँ तक कि हर जगह सर्च करने पर भी एक छोटा सा क्लू भी उसके हाथ नहीं आया। वो कब कहाँ कैसे गायब हो गया ये किसी को नहीं पता था। लेकिन इतनी सारी research के बाद उसके हाथ लग जाता है एक बड़ा सुराग, यानी कि पीटर की बेटी काटिया, जिसका हमने शुरुआत में ही जिक्र किया था। जी हाँ, काटिया पीटर की बेटी है। अब जल्द ही टेलरिगो ने काटिया को ढूंढ लिया जो कि जर्मनी के छोटे से शहर में मौजूद थी। अब टेलरिगो किसी भी हाल में काटिया के पास पहुंचकर उसके पिता पीटर के बारे में जानकारी लेना चाहता था, लेकिन इससे पहले कि टेलरिगो वहां से निकल पाता और इन सब चीजों के बारे में सिंडिकेट के ओनर को कुछ बता पाता कि तभी अचानक से कोई अननोन पर्सन उसका कंप्यूटर हैक कर लेता है। उसका पूरा सिस्टम हैक होते ही उसकी टीम में अफरा तफरी मच जाती है। लेकिन सडन इतनी बड़ी हैकिंग को अंजाम देना ये टेलरिगो के लिए थोड़ा शॉकिंग था। उसे आसपास कुछ खतरा महसूस हो रहा था, इसलिए वो तुरंत ही अपनी टीम के साथ बैठकर वहाँ से निकल जाता है। लेकिन वो इस बात से पूरी तरह से अनजान था कि कोई तो है जो इसकी हर एक चीज पर, हर एक मोमेंट पर नजर रख रहा है। टेलरिगो के पास एक बड़ी टीम थी। जब वो सब गाड़ी में बैठकर जा रहे थे तो अचानक से किसी ने टेलरिगो की टीम पर अटैक कर दिया और देखते ही देखते वहीं पर उसके पीछे की दो गाड़ियों में ब्लास्ट कर दिया। देखते ही सभी हैरान रह जाते हैं और टेलरिगो की टीम तुरंत ही अपना रास्ता बदलकर सेफ हाउस पहुंच जाती है। टेलरिगो इस बात से अनजान था कि आखिर ये सब इतनी सडन कैसे हो रहा है। वो सेफ हाउस पहुंचकर तुरंत ही इन सारी चीजों के बारे में जानकारी लेना चाहता था, लेकिन जैसे ही टेलरिगो ये जानकारी लेने के लिए अपने रूम में एंटर करता है, वो क्या देखता है कि उसके दोनों गार्ड्स ऑलरेडी मरे पड़े हैं और उसके साथ मौजूद उसकी टीम को भी किसी ने मार दिया है। और फिर वो अपने सामने देखता है एक आदमी को जो कि उस पर गन पॉइंट करके खड़ा था। ये आदमी जो कि उसके सामने मौजूद है, इसका नाम है एजेंट 47। तो एजेंट 47 बिना टाइम वेस्ट के टेलरिगो से काटिया के बारे में पूछता है, लेकिन टेलरिगो कुछ भी बताने से साफ इनकार कर देता है। इस पर एजेंट 47 से कहता है कि अगर तुमने मुझे नहीं बताया तो मैं तुम्हें इमीडिएट जान से मार दूंगा, जैसे मैंने तुम्हारे साथियों को मारा है। अब टेलरिगो डर जाता है क्योंकि वो अकेला बचा था, इसलिए वो तुरंत ही काटिया के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन उस एजेंट 47 को दे देता है। इतना सुनते ही वो एजेंट 47 वहाँ से बाहर निकल जाता है और बाहर निकलते ही वो रूम में एक ब्लास्ट करता है जिसमें टेलरिगो मारा जाता है। और दूसरी तरफ सिंडिकेट के ओनर को भी ये पता चल चुका था कि टेलरिगो मारा गया और उसे काटिया के बारे में भी पता चल चुका था कि वो पीटर की बेटी है और वो इस समय जर्मनी में मौजूद है। और एक बार फिर से वो एक सीक्रेट पर्सन को हायर करता है और इससे कहता है कि जल्द ही तुम काटिया को किडनैप करके मेरे सामने हाजिर करो। अब सीन शिफ्ट होता है खुद काटिया के पास। उसके टेबल पे उसके फादर यानी कि पीटर की फोटो रखी हुई है और वो एक पेपर पे कुछ ड्राइंग बना रही है और अपनी कुछ बचपन की यादों के बारे में सोच रही है। उसकी लाइफ में पीटर की यादों के अलावा और कुछ भी नहीं था। यहाँ तक कि उसे ये भी याद नहीं कि पीटर उसके फादर है। और इंटरेस्टिंग बात तो ये थी कि उसे खुद भी नहीं पता कि उसके फादर यानी कि पीटर आखिर है कहाँ। लेकिन सभी को तो ऐसा लग रहा था कि काटिया ही वो पर्सन है जो कि उसे पीटर तक पहुंचा सकती है। अब आपको थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन काटिया के बारे में और दे रही हूँ। काटिया कोई नॉर्मल पर्सन नहीं है, बल्कि वो भी एक एजेंट है, यानी कि सुपर ह्यूमन। काटिया के पास भी कुछ ऐसी पावर्स है जिससे कि वो फ्यूचर में होने वाली चीजों को आसानी से सेंस कर सकती है और अगर वो थोड़ा सा अपने दिमाग पर जोर डाले तो वो आसानी से सब कुछ साफ साफ देख सकती थी। दरअसल पीटर ने एक्सपेरिमेंट के दौरान अपनी बेटी काटिया पर भी एक्सपेरिमेंट किया था और उसके डीएनए में भी चेंजेस किया था, जिसके कारण वो एक सुपर ह्यूमन बन गई। क्योंकि पीटर ये बात अच्छे से जानता था कि एक ना एक दिन उसे अपनी बेटी को छोड़कर यहाँ से जाना पड़ेगा। अब सीन शिफ्ट होता है एजेंट 47 के पास, जो कि पहुंच चुका है जर्मनी काटिया को ढूंढने के लिए। काटिया की एग्जैक्ट लोकेशन क्या है वो उसके बारे में research शुरू करता है और जल्द ही उसे पता चल जाता है कि आखिर काटिया जर्मनी में है कहाँ। उसका एग्जैक्ट एड्रेस मिलते ही एजेंट 47 बिना देर किए हुए कुछ जरूरत का सामान पैक करता है और निकल पड़ता है काटिया के एड्रेस पे। और इधर काटिया सो रही है, तभी उसे अचानक से कुछ सेंस होता है, यानी कि खतरे का आभास। उसे ऐसा लग रहा था कि उसके आसपास खतरा मंडराने वाला है और तुरंत ही उसकी आंख खुल जाती है और ऐसा रियलाइजेशन होते ही वो जल्दी से वहाँ से भाग निकलती है। जब एजेंट काटिया के रूम में एंटर करता है, वो क्या देखता है, वहाँ तो काटिया है ही नहीं। वो ये समझ जाता है कि वो यहाँ से भाग चुकी है। वो जल्दी से उसके रूम की तलाशी लेने लगता है ताकि उसे कुछ न कुछ तो यहाँ मिल ही जाएगा। तभी उसे एक मैप दिखाई देता है और वो जल्दी ही अंदाजा लगा लेता है कि काटिया हो ना हो रेलवे स्टेशन गई हुई है। तो अब वो निकल पड़ता है काटिया को ढूंढने के लिए रेलवे स्टेशन। और दूसरी तरफ काटिया जैसे ही रेलवे स्टेशन पर पहुंचती है, उसे मिलता है जॉन। जॉन यानी कि सिंडिकेट के ओनर का भेजा हुआ सीक्रेट एजेंट। दरअसल जॉन यहाँ काटिया को किडनैप करने आया है, लेकिन पहले तो वो उसे बहुत ही फ्रेंडली बिहेवियर करता है। वो कहता है मुझे पता है तुम किससे भाग रही हो और जिससे तुम बचकर भाग रही हो मैं तुम्हें उससे बचा सकता हूँ अगर तुम मेरा साथ दो।
अब जॉन काटिया से ये भी कहता है कि जिसे तुम ढूंढ रही हो यानी कि पीटर, मैं उस इंसान को ढूँढने में तुम्हारी मदद भी कर सकता हूँ। जॉन की बातें सुनकर काटिया सोच में पड़ जाती है कि आखिर इससे मेरे बारे में इतना सब कुछ कैसे पता। इससे पहले कि काटिया मदद के लिए हाँ या ना में कुछ आंसर करती कि तब तक वो एजेंट 47 वहाँ पर पहुँच जाता है और उन दोनों पर गोलियों की बरसात करने लगता है। अब यहाँ पर जॉन और एजेंट के बीच में थोड़ी सी फाइटिंग होती है, लेकिन जॉन बहुत स्मार्टली काटिया को लेकर एक कार में बैठकर वहाँ से निकल जाता है। लेकिन इससे पहले कि वो लोग वहाँ से भाग पाते हैं, उनके सामने एजेंट पहुँच चुका था और वो तुरंत ही ड्राइवर को मार देता है। ऐसे देखते ही काटिया काफ़ी ज़्यादा डर जाती है। वो जॉन के साथ तुरंत ही वहाँ से बाहर निकलती है। अब दोनों एजेंट 47 से बचकर भागने लगते हैं। रास्ते में चलते हुए जब भी वो पीछे मुड़ते तो वो क्या देखते हैं कि वो एजेंट अभी भी उनका पीछा कर रहा है। एजेंट को आते देख जॉन को ये अंदाज़ा हो चुका था कि अगर हम ऐसे चलते रहे तो हम इससे बच नहीं पाएँगे। तभी उसे सामने एक यूएस एम्बेसी दिखाई देती है और उसके दिमाग में आता है एक स्मार्ट आइडिया। वो काटिया को लेकर यूएस एम्बेसी के बाहर पहुँच जाता है और वहाँ हवा में फायरिंग करता है। और ऐसा होते ही वहाँ की पुलिस उसे एम्बेसी के अंदर लेकर चली जाती है और जॉन तो यही चाहता था। अंदर जाते ही जॉन और काटिया रिलैक्स हो जाते हैं क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा था कि अब तो एजेंट अंदर नहीं आ पाएगा और अब वो दोनों सुरक्षित हैं। जब पुलिस काटिया और जॉन से पूछताछ कर रही थी, तभी काटिया को रियलाइज़ होता है कि वो एजेंट एम्बेसी में एंटर कर चुका है और एक बार फिर से जल्दी उन पर खतरा मंडराने वाला है। और ये बात बिल्कुल सच थी क्योंकि एजेंट 47 एंटर कर चुका था एम्बेसी में। वो अपने साथ कुछ राइफल्स लाया था और ऐसा होते ही चेकिंग के दौरान सब कुछ गिरफ्त में कर लिया जाता है और एजेंट 47 को एक सीक्रेट रूम में ले जाया जाता है जहाँ पर उससे पूछताछ की जाती है कि आखिर तुम यहाँ ऐसे क्यों आए हो। लेकिन इससे पहले कि वो सीनियर ऑफिसर एजेंट 47 से कुछ उगलवा पाता, एक बार फिर से बड़ी ही स्मार्टली एजेंट हवा में फायरिंग करता है और बड़ी ही आसानी से दोनों गार्ड्स और ऑफिसर को मार देता है। चकमा देकर वहाँ से निकल जाता है और दूसरी तरफ़ काटिया और जॉन को भी इस बात की खबर लग चुकी थी कि एजेंट वहाँ आ चुका है। अब वो दोनों भी बिना देर के हुए कांच तोड़कर वहाँ से भाग निकलते हैं। जॉन और काटिया जिस कार को लेकर भागते हैं, दरअसल वो पुलिस की गाड़ी थी और उन्हें भागते हुए एजेंट देख लेता है। वो जल्दी से उस गाड़ी का नंबर नोट करता है और सीधा आ गया एम्बेसी के टेरेस पे। वो वहाँ पहुंचकर गाड़ी का नंबर ढूंढता है और सीधा निशाना लगाता है जॉन पर, लेकिन गोली जाकर लगती है जॉन के हाथ में, जिसके कारण वो बच जाता है। जॉन और काटिया एजेंट की गोलीबारी से बचकर फाइनली एक सेफ़ जगह पर पहुँच चुके थे और तभी जॉन काटिया को उसके फादर के बारे में बताता है। वो बताता है ये कोई और नहीं बल्कि तुम्हारे फादर हैं। वो उसे ये भी बताता है कि वो एक साइंटिस्ट थे और पिछली पूरी घटना के बारे में बताता है कि कैसे वो इंसानों पर research कर रहे थे, लेकिन जैसे ही गवर्नमेंट को इसके बारे में भनक लगी वो देश छोड़कर यहाँ से गायब हो गए और अब किसी को नहीं पता कि आखिर वो कहाँ है। उसके ये बातें सुनते ही काटिया दुखी हो जाती है। तभी जॉन उसे कहता है कि वो तुम्हें इसलिए छोड़कर गए क्योंकि अगर तुम उनके साथ रहती तो तुम्हारी भी जान को खतरा हो सकता था और यही वजह है कि उन्होंने तुम्हें सुपर पावर्स दी है और तुम्हारे डीएनए को मॉडिफाई किया है। काटिया ये सारी बातें सुनते ही किसी भी हाल में अपने पिता को ढूंढना चाहती है। काटिया उठ खड़ी हो जल्दी से अपने मैप के पास आ जाती है और अपनी इंटेलिजेंस को यूज़ करके ये पता लगाने की कोशिश करती है कि आखिर उसके फादर कौन सी जगह पर है और जल्द ही वो ये फाइंड आउट भी कर लेती है। तभी जॉन उससे पूछता है कि आखिर तुमने अपनी इमेजिनेशन में क्या देखा कि तुम्हारे पिता कहाँ हैं, मुझे भी बताओ। लेकिन इससे पहले कि काटिया जॉन को कुछ बता पाती, वहाँ पहुँचता है एजेंट 47।
और वो जॉन को देखते ही लगातार उस पर फायरिंग करने लगता है और इमीडिएट जॉन की मौत हो जाती है। वो तुरंत ही काटिया को भी बेहोश करता है और उसे अपने शोल्डर पर उठाकर वहाँ से ले जाता है। वो काटिया को लाकर एक चेयर से बाँध देता है और जैसे ही काटिया की आँख खुलती है, वो एजेंट 47 को अपने सामने पाती है। वो उससे कहती है, आखिर तुम मुझसे क्या चाहते हो? इस पर वो एजेंट कहता है कि तुम्हें मुझसे डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, मैं तो तुम्हारे भले के लिए आया हूँ, क्योंकि मैं तुम्हें सिंडिकेट के लोगों से बचाना चाहता हूँ, क्योंकि वहाँ का ओनर तुम्हें किसी भी हाल में किडनैप करवा के मारना चाहता है और तो और वो तुम्हारे साथ साथ तुम्हारे पिता का भी इस्तेमाल करना चाहता है। इस पर काटिया उससे कहती है, लेकिन तुम तो मुझे मारने के लिए गोलियाँ चला रहे थे। इस पर एजेंट कहता है, ये गोलियाँ तुम्हारे लिए नहीं बल्कि जॉन के लिए थी, क्योंकि वो भी तुम्हें किडनैप करने आया था। अब एजेंट काटिया से हाथ मिलाने के लिए जैसे उसका हैंड टच करता है, हाथ पकड़ते ही वो अपनी सुपर पावर से अपनी पुरानी यादों में चली जाती है, जहाँ पर वो ये देख पाती है कि जाने से पहले उसके फादर ने उसे और एजेंट 47 को वहीं उसके पास छोड़ दिया था। वो एजेंट काटिया से कहता है कि तुम भी कोई नॉर्मल इंसान नहीं बल्कि सुपर ह्यूमन हो, यानी कि तुम्हारे पास भी पावर्स हैं, तो इसीलिए तुम भी एक एजेंट कहलाओगी और तुम तो एजेंट 90 हो, यानी कि मेरे से दो गुना बेहतर। वो एजेंट काटिया को एक बार फिर से चेयर से बांधकर उसके पीछे एक बड़ा सा फ़ैन चला देता है। वो काटिया से कहता है, तुम अपने ट्रेनिंग पीरियड को याद करो और जितनी जल्दी हो सके इस रस्सी को छुड़ाकर बाहर आ जाओ और बाहर मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। काटिया अपनी सुपर पावर्स का इस्तेमाल करती है और अपनी ट्रेनिंग को याद करते हुए जल्द ही उस रस्सी को छुड़ाकर वहाँ से भाग निकलती है और जैसे ही वो बाहर आती है, एजेंट उसका इंतज़ार कर रहा था। अब यहाँ पर काटिया और एजेंट के बीच उसके फादर पीटर को लेकर कॉन्वर्सेशन चल ही रही थी। सडन सिंडिकेट की टीम ने इन पर हमला कर दिया। जल्द ही काटिया और एजेंट एक जगह छुप जाते हैं। काटिया अपनी सुपर पावर्स का इस्तेमाल करके एजेंट को ये बताती है कि कौन सा गार्ड किधर से आ रहा है। अब एजेंट बड़ी आसानी से उन एक एक गार्ड को मारता रहता है, लेकिन तभी यहाँ पर आता है एक बड़ा सा ट्विस्ट, यानी कि जॉन। जी हाँ, जॉन जो कि मर चुका था वो अचानक से काटिया के सामने आ जाता है, जिसे देखकर तो काटिया ही नहीं बल्कि हम भी हैरान रह जाते हैं, क्योंकि उससे तो पहले ही एजेंट ने मार दिया था। तभी जॉन हंसता है और काटिया को बताता है कि मेरी पूरी बॉडी टाइटेनियम की बनी हुई है, जिस पर गोलियों का कोई असर नहीं हो सकता, और वो तो सिर्फ़ एक ड्रामा था। और अब यहाँ जॉन और एजेंट की भयानक लड़ाई दिखाई जाती है, जिसमें जॉन जल्द ही एजेंट को परास्त कर देता है। जॉन एजेंट के सामने गन पॉइंट करके खड़ा हुआ था, लेकिन तभी काटिया पीछे से जॉन के ऊपर गन पॉइंट कर देती है। काटिया ने बड़ी ही स्मार्टली पीछे विंडो पर बंदूक चलाई और उस विंडो के पार कमरे में मौजूद था एक स्पेशल टाइप का पंखा, जिसने जल्द ही सारे गार्ड्स को अपने अंदर समा लिया और बड़े धमाके की वजह से जॉन भी वहीं बेहोश हो जाता है। काटिया बिना देर किए हुए जल्दी से एजेंट के साथ बाहर निकलती है और वो उसे बताती है कि मेरे पिता सिंगापुर में मौजूद हैं और हमें जल्द ही वहाँ पहुँचना होगा। अब काटिया और एजेंट बिना देर किए हुए एयरपोर्ट से निकल पड़ते हैं सिंगापुर की ओर और, इधर जब जॉन को होश आता है तो वो सीधा पहुँचता है काटिया के घर, जहाँ पर वो एक बार फिर से उसका मैप देखता है। वो क्या देखता है कि उसके मैप में एक जगह सिंगापुर हाईलाइटेड है और वो इस बात को समझ जाता है कि हो ना हो उसके पिता वही मौजूद है। वो तुरंत ही सिंडिकेट कंपनी के ओनर को इस बात की इन्फॉर्मेशन देता है कि जल्द ही उन दोनों को वहाँ पर रुकवा कर कार्रवाई शुरू की जाए। ओनर ने तुरंत ही सिंगापुर के एयरपोर्ट पर कॉल किया और वहाँ पर हाई सिक्योरिटी अलर्ट जारी करवा दिया कि जैसे ही काटिया और एजेंट वहाँ पहुँचे तो उन दोनों को गिरफ्त में ले लिया जाए। इधर एजेंट को ये अंदाज़ा था कि जॉन कुछ न कुछ ज़रूर प्लान करेगा और तभी एजेंट ने अपना दिमाग यूज़ करते हुए वहाँ पर अपने और काटिया के लिए पायलट की यूनिफॉर्म चुरा ली। उसने काटिया से कहा, तुम यहाँ के सीसीटीवी से बचकर रहना, क्योंकि वो किसी भी वक्त हमें कैप्चर कर सकते हैं और तुम मुझे जल्द ही मेन गेट पर मिलो। काटिया बड़ी ही चालाकी से बचते बचाते वहाँ से तो निकल गई, गाड़ी में बैठकर एजेंट के साथ चली गई, लेकिन जब वो मेन गेट से निकल रही थी तो एक सीसीटीवी ने उसे कैप्चर कर लिया। अब काटिया और एजेंट एक होटल में पहुँच चुके थे।
तभी जब एजेंट सो जाता है और काटिया अपने पिता से मिलने की खुशी में वहीं बैठी थी और उसे नींद नहीं आ रही थी तो वो एजेंट की बंदूक को खोलने लगती है और तब तक वहाँ पर जॉन के आदमी आ जाते हैं उसे मारने के लिए। जैसे उन गुंडों को मारने के लिए गन उठाता है तो गन तो पूरी खुली पड़ी थी, जिससे वो बहुत गुस्सा होता है। वो कैसे न कैसे करके लोगों को अपने हाथों से मारता है और काटिया को वार्न करता है कि वो उसकी चीजों को हाथ भी न लगाए। और वो दोनों बिना देर के वे सीधे उस लोकेशन पर पहुँचते हैं जिसको अपने इमेजिनेशन में काटिया ने देखा था। वो दोनों जैसे उस लोकेशन पर पहुँचते हैं, काटिया अपने फादर को एक बार फिर से देखती है और अपने पिता को देखते ही वो काफी ज्यादा इमोशनल हो जाती है। अब यहाँ काटिया और पीटर की एक इमोशनल कॉन्वर्सेशन दिखाई जाती है। तभी कॉन्वर्सेशन के दौरान एजेंट उनके सामने आ जाता है, जिसे देखते ही पीटर पहले तो थोड़ा घबरा जाता है, फिर काटिया अपने पिता को काम डाउन करती है और उन्हें बताती है कि एजेंट 47 उनके साथ है और वो ही उसे वहाँ तक लेकर आया है। लेकिन इससे पहले कि एजेंट कुछ कह पाता, वो ऊपर खड़े सिंडिकेट के दो गार्ड्स को देख लेता है। वो जल्दी उन पर फायरिंग करता है और इन दोनों को गाड़ी में बिठाकर वहाँ से भाग निकलता है। लेकिन इससे पहले कि ये सब कार से भाग पाते, सामने आ जाता है जॉन। अब पीटर एजेंट को वहाँ से निकलने के लिए सीक्रेट रास्ता बताते हैं। सीक्रेट रास्ते से निकलकर जैसे ही ये सभी मेन रोड पर आते हैं, बाहर सिंडिकेट के गार्ड्स इनका इंतजार कर रहे थे। जल्द ही ये गाड़ी और इन पर फायरिंग करने लगते हैं। गार्ड्स इतने ज्यादा थे कि गाड़ी को आगे बढ़ाना मुश्किल हो रहा था, तो इसीलिए एजेंट बाहर निकलता है और एक एक को मारने लगता है। और अब काटिया और पीटर भी गाड़ी से बाहर निकलते हैं और वहाँ से पैदल ही छुपते छुपाते भागने लगते हैं कि तभी अचानक से एक गोली सीधा आकर पीटर के पैर में लग जाती है। अब पीटर अपनी बेटी काटिया से कहता है कि तुम यहाँ से चली जाओ, नहीं तो तुम मारी जाओगी। लेकिन वो ऐसा नहीं करना चाहती थी, पर अब उसके पास कोई चारा भी तो नहीं था, इसलिए उससे जल्द ही एजेंट के साथ वहाँ से भागना पड़ा। और इधर गार्ड्स ने पीटर को बंदी बनाकर सिंडिकेट के ओनर के सामने प्रेजेंट कर दिया था। सिंडिकेट का ओनर पीटर के सामने आता है और उससे कहता है कि मुझे सुपर ह्यूमंस बनाने का फॉर्मूला बताओ। लेकिन पीटर ये बात बखूबी जानता था कि अगर इन सभी को इस फॉर्मूले के बारे में पता लग गया तो ये सभी इसका मिस यूज कर सकते हैं, इसलिए उसने किसी को कुछ भी नहीं बताया, जिसके कारण सिंडिकेट का चेयरमैन उसे दर्द का इंजेक्शन लगाकर टॉर्चर करने लगा। लेकिन इसके बावजूद भी पीटर ने अपना मुंह नहीं खोला। और इधर एजेंट पहुंच चुका था सिंडिकेट की कंपनी के बाहर। वो जल्दी वहाँ के सारे कैमरास और सारे कंप्यूटर्स को हैक कर लेता है और फिर बनाता है एक स्मार्ट प्लान। वो फायर ब्रिगेड को कॉल करता है कि यहाँ पर आग लग चुकी है और इससे पहले कि फायर ब्रिगेडर वहाँ पहुँचती, एजेंट माइक उठाता है और सिंडिकेट के ओनर के सामने ये अनाउंसमेंट करता है कि अगर तुमने पीटर को मेरे हवाले कर दिया तो मैं पीटर की बनाई गई सबसे बहुमूल्य चीज तुम्हारे हाथ में सौंप दूंगा, यानी कि काटिया को। काटिया पीटर की बनाई गई अब तक की सबसे स्मार्ट ह्यूमन थी। एजेंट सिंडिकेट चेयरमैन से ये भी कहता है कि काटिया ही वो इंसान है जिससे तुम अपने सारे सवालों का जवाब पा सकते हो, उस पर तुम research कर सकते हो और तुम्हें हर एक चीज के बारे में जानकारी मिल सकती है। वैसे तो चेयरमैन को ये आइडिया पसंद आता है क्योंकि उसे तो ऐसा लग रहा था कि ये बुढ़ा तो कुछ नहीं बोलने वाला, मुझे ये ऑफर एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, और वो हमें जवाब देता है। और इसके इतना कहते ही काटिया प्लेन से उड़ान भरते हुए सीधा ऑफिस का शीशा तोड़ते हुए पहुंच जाती है अंदर की ओर, जहां लैंड करने की वजह से कई गार्ड्स की मौत हो जाती है। और दूसरी तरफ हम क्या देखते हैं कि यहाँ पहुंच चुकी है फायर ब्रिगेड की टीम, क्योंकि उन्हें तो ऐसा लग रहा था कि यहाँ पर आग लगी हुई है। जॉन भी यहाँ पहुंच चुका था और उसने चेयरमैन से कहा कि एजेंट से बच के रहो, तो इसीलिए जॉन चेयरमैन को वहाँ से सुरक्षित जगह पर पहुँचाना चाहता था। लेकिन जैसे ही वो उस सिक्योरिटी कमरे में पहुंचता है, वहाँ एजेंट पहले से मौजूद था और पहले वहाँ जॉन को देखते ही एजेंट के दिमाग में ये ख्याल आता है कि पहले तो मुझे इसे ठिकाने लगाना चाहिए, लेकिन वो गोली से तो मरने वाला था नहीं तो इसीलिए वो उसे तारों से बाँध देता है और सारी बिजली का करंट उसके अंदर पहुँचा देता है, जिससे कि यहीं पर जॉन का अंत हो जाता है। ये सब देखते ही चेयरमैन तुरंत वहाँ से भागता है और वो पीटर को अपने साथ अपने प्लेन में बिठा लेता है। इधर काटिया और पीटर भी उसका पीछा करते हुए वहाँ पहुँचते हैं। वो चेयरमैन पीटर से कहता है कि मैं तुम्हें तो अपने साथ ले जा रहा हूँ, लेकिन मैं बहुत जल्द वापस आऊँगा और तुम्हारी बेटी काटिया को भी ढूंढ कर ले जाऊँगा और फिर इस प्रोग्राम को रीस्टार्ट करूँगा। उसकी ये dangerous बातें सुनकर पीटर के दिमाग में एक आइडिया आता है, वो जल्द ही अपना अस्थमा पंप निकालता है और एक बड़ा फैसला लेता है। जैसे उसे प्रेस करता है, एक बड़ा सा धमाका होता है जिसमें पीटर और चेयरमैन दोनों मारे जाते हैं, क्योंकि पीटर को ये अंदाज़ा हो गया था कि जब तक ये चेयरमैन ज़िंदा रहेगा, मेरी बेटी काटिया सुरक्षित नहीं है और उसने अपनी बेटी को बचाने के लिए खुद को मारने का फैसला किया। काटिया दूर खड़ी ये सब कुछ देख रही थी। उसके साथ वो एजेंट 47 भी मौजूद था। काटिया को अंदाज़ा हो चुका था कि आखिर उसके पिता ने ऐसा क्यों किया, क्योंकि वो ऐसा बिल्कुल नहीं चाहते थे कि ये हिटमैन प्रोजेक्ट दोबारा से स्टार्ट हो। लेकिन तभी उसके पास खड़ा एजेंट जिसके पास एक कॉल आता है और ये कॉल था उसकी बॉस का। उसकी बॉस एजेंट से कहती है कि तुम जल्द ही काटिया को मार दो ताकि ये हिटमैन प्रोजेक्ट जड़ से खत्म हो सके। और अब यहाँ होता है एक बड़ा एक्सपोजर, यानी कि एक बड़ा खुलासा, जिसमें हमें ये दिखाया जाता है कि एजेंट ने ही वो पंप पीटर के पॉकेट में डाला था ताकि वो इमोशनल होकर खुद को खत्म कर सके। यानी कि एजेंट का मिशन सिर्फ़ पीटर को ढूंढना नहीं बल्कि उसे मारना भी था और उसका ये काम यहीं पर पूरा हो जाता है। तब एजेंट अपनी बॉस से कहता है कि मैं काटिया को नहीं मारूँगा क्योंकि मैंने ये वादा किया है कि मैं उसकी बेटी की रक्षा करूँगा। और ऐसा कहते ही वो फ़ोन बिल्डिंग से नीचे की ओर फेंक देता है और काटिया को लेकर वहाँ से चला जाता है। और इसी खतरनाक सी एंडिंग के साथ ये मूवी यहीं पर समाप्त हो जाती है। तो फ्रेंड्स, आपको ये कहानी कैसी लगी हमें ये comment सेक्शन में ज़रूर बताएँ। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। गाइज, आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन प्रोवाइड करता है, सो प्लीज़ लाइक और comment ज़रूर करें। Thank you for watching the video.